तो माय डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको B.A 5th Semester के एजुकेशन यानी shiksha shastra के फर्स्ट पेपर के most important question and answer बताने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी हेल्पफुल आप सभी के लिए होने वाली है, तो वीडियो को कंप्लीट जरूर देखते रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, आपका वर्ष जो है वो तृतीय यानी कि थर्ड ईयर है, सेमेस्टर आपका पंचम यानी कि फिफ्थ सेमेस्टर है, ठीक है, और सब्जेक्ट आपका एजुकेशन यानी कि shiksha shastra है, और ये पेपर फर्स्ट है जिसका नाम है एजुकेशनल असेसमेंट, ठीक है। फिफ्थ सेमेस्टर में हर सब्जेक्ट के दो पेपर होंगे, first paper and second paper. जैसे shiksha shastra है तो shiksha shastra का पहला पेपर होगा और उसके दो तीन दिन बाद दूसरा पेपर होगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप लोग अपनी एग्जाम की तैयारी करेंगे। और अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। देखिए पूरा पूरा सिलेबस यहाँ पर डिवाइड है, इंग्लिश में है, अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, ठीक है। और हमने क्वेश्चन आंसर हिंदी में कन्वर्ट किए हैं, और ये जो क्वेश्चन है ये सिलेबस के आधार पे ही मैंने तैयार किए हैं, क्योंकि जो क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे वो सिलेबस से ही जुड़े आएंगे, इससे बाहर का कुछ नहीं आएगा। बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कॉमन प्रश्न है मूल्यांकन का अर्थ, ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और आता है हमेशा एग्जाम में, तो इस बार भी पूरी संभावना है, तो इसके बारे में जानते हैं, ठीक है। और ख़ास बात यह है कि मूल्यांकन की परिभाषा एकदम सिंपल तरीके से मैंने आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत की है। पढ़िए, चलिए मूल्यांकन के बारे में जानते हैं। ऐसे ही परिभाषा अर्थ आए तो ऐसे लिख दीजिएगा। उत्तर लिखेंगे कि मूल्यांकन वह प्रक्रिया है यानी कि वह प्रोसेस है जिसके आधार पर हम किसी छात्र के ज्ञान का आकलन करते हैं। मूल्यांकन के द्वारा ही छात्र की किसी विषय में कमियों, उसकी किसी विषय के प्रति रुचि और उसके प्रतिभा का आकलन किया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार परिभाषा लिखेंगे। इसका उदाहरण और सिंपल सा मैं आपको समझा दे रहा हूँ। इसका मतलब ये होगा मूल्यांकन, मूल्यांकन वो प्रोसेस है जिसके आधार पर हम किसी छात्र का ज्ञान का आकलन करते हैं, यानी कि कोई भी स्टूडेंट है उसके बारे में हमको जानकारी मिलती है कि हाँ ये जो स्टूडेंट है इसको इस सब्जेक्ट के बारे में, इस, अ, क्षेत्र के बारे में इसको इतनी जानकारी है। क्योंकि जब भाई पेपर होता है तो पेपर, पेपर होने के बाद उसका मूल्यांकन किया जाता है, यानी कि जब पेपर होता है तो उसका मूल्यांकन यानी कि कौन सा स्टूडेंट ने क्वेश्चन सही किया, कौन सा गलत किया है, ठीक है, तो वो नंबर चढ़ाए जाते हैं और फाइनल उसका रिजल्ट डिक्लेयर किया जाता है, ठीक है। तो उसी मूल जो नंबर मिलते हैं तो उसी, अ, नंबर के हिसाब से ये पता चल जाता है कि स्टूडेंट ने क्या लिखा, क्या नहीं लिखा और उसने कितने नंबर सब्जेक्ट में प्राप्त किए, ठीक है। तो उससे आपको पता चल जाएगा। अगर मान लीजिए उसके हिंदी, इंग्लिश और सोशोलॉजी मान लीजिए तीन सब्जेक्ट है, ठीक है, और तीनों का पेपर हुआ और तीनों को मूल्यांकन चढ़ाए गए, मतलब कि तीनों के नंबर चढ़ाए गए, कॉपी चेक हुई। हिंदी में उसने मान लीजिए कि सौ में से एग्जाम्पल के रूप में सत्तर नंबर प्राप्त किया, और इंग्लिश में मान लीजिए उसने सौ में से अस्सी नंबर प्राप्त किया, और सोशोलॉजी में उसने अस्सी नंबर, सौ नंबर में पचास नंबर प्राप्त किया। तो इससे पता चल जाएगा कि स्टूडेंट को किस क्षेत्र के बारे में या फिर किस सब्जेक्ट के बारे में अधिक जानकारी है, ठीक है। अब यहाँ पर साफ-साफ जानकारी ये मिलती है कि उसको इंग्लिश वाले सब्जेक्ट में अधिक जानकारी है और उसके बाद आ, उसको हिंदी के बारे में अधिक जानकारी, सोशोलॉजी के बारे में वो बहुत कम जानकारी है, ठीक है। तो अब उसको क्या करना चाहिए? अब छात्र को करना ये चाहिए कि जिसमें उसके कम नंबर आए हैं उस पर उसको तैयारी करनी करनी चाहिए और जो टीचर होते हैं, जो मास्टर जी होते हैं, उसको सोशोलॉजी सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस करवाना चाहिए, सोशोलॉजी के बारे में और अच्छे एक्सप्लेन करना चाहिए, ताकि वो जितने सब जितने नंबर अन्य सब्जेक्ट में आए हैं इंग्लिश हिंदी में, उतने सोशोलॉजी में भी आ सके। तो इसका मतलब ये सिंपल से होगा, ठीक है। तो इसी प्रकार की परिभाषा लिखेंगे। भाई हर एक स्टूडेंट होता, हर स्टूडेंट को हर सब्जेक्ट के बारे में एकदम पूरा नॉलेज अच्छे से नहीं होता, किसी न किसी सब्जेक्ट में उसको अच्छी जानकारी होगी और ऐसा कोई सब्जेक्ट उसका ज़रूर होगा जिसके बारे में उसको कम जानकारी है, ठीक है। तो इस प्रकार इसका बिल्कुल सिंपल परिभाषा मत उत्तर लिखेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं, ठीक है। अब अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भैया शैक्षिक मूल्यांकन के उद्देश्य बताइए। क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि शैक्षिक मूल्यांकन जो होता है इसके उद्देश्य बताइए। तो कई सारे उद्देश्य हैं, नंबर एक पे लिखेंगे, यानी कि जो स्टूडेंट यानी छात्र होते हैं, छात्रों के शैक्षिक स्तर पर उपलब्धि का निर्धारण करना, ठीक है। मतलब कि स्टूडेंट ने जो शिक्षा ग्रहण की है, जिसका जो शैक्षिक स्तर है यानी कि जो पढ़ाई की है, उसने उसकी उपलब्धियाँ किस प्रकार निर्धारण की हैं, ठीक है, मतलब कहाँ तक उसको जानकारी है, कहाँ तक उसको उपलब्धि मिली है, ये लिखेंगे। दूसरा लिखेंगे छात्रों के शैक्षिक स्थिति के आधार पर निर्देशन एवं परामर्श देना। स्टूडेंट किस काबिलियत का है, स्टूडेंट को इंग्लिश क्षेत्र में नॉलेज ज़्यादा है या फिर इंग्लिश को मैथ में ज़्यादा नॉलेज है या फिर स्टूडेंट को बायो में ज़्यादा नॉलेज है। अगर बायो में ज़्यादा नॉलेज है तो उसको भैया डॉक्टर बनने के लिए बोल दिया जाएगा, ठीक है, ठीक है। अगर मान लीजिए उसको मैथ के बारे में या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री के बारे में नॉलेज है तो उसको बोल दिया जाएगा भैया आप साइंस के क्षेत्र में जाइए, ठीक है। इंग्लिश के क्षेत्र में इसको नॉलेज है तो बोल दिया जाएगा आप इंग्लिश टीचर बन जाइए, इंग्लिश लिटरेचर, ठीक है, इंग्लिश के लेक्चरर बन जाइए, मतलब टीचर बन जाइए। तो ये आधार पे ये मुख्य उद्देश्य होते हैं शैक्षिक मूल्यांकन के, ठीक है। इसके आधार पर ज्ञात यही होता है कि स्टूडेंट को किस दिशा में जाना चाहिए, ठीक है, किसमें उसके अधिक नंबर है। अगला है कि छात्रों की असफलताओं के कारण पता सुधार करना। भाई जब शैक्षिक मूल्यांकन होता है तो इससे छात्र जो असफल हो जाते हैं, जो फेल हो जाते हैं, ठीक है, तो उस स्टूडेंट की कमियां पता चलती है कि स्टूडेंट ने कमियां क्या किया है, किस सब्जेक्ट में उसने ज़्यादा ही कम उसके नंबर आए हैं, ठीक है। तो उसकी जो असफलता होगी उससे पता हमको चलेगा कि वो किस सब्जेक्ट में कमज़ोर है और उसको सुधारने का प्रयास किया जाएगा, ठीक है, ये भी उद्देश्य है। ओके, अगला है कि शिक्षण की गुणात्मक सुधार के लिए अधिगम वातावरण में सुधार करना, मतलब कि अच्छे माहौल में उसको रहना, जिस हिसाब से उसको तैयारी वो कर रहा है, ठीक है, उस हिसाब से उसको माहौल में रखना ताकि उस चीज़ में वो इम्प्रूव कर सके। पता चले स्टूडेंट को पढ़ाया गया घर पे, मतलब कि स्कूल में, और घर पे आने के बाद उसने कॉपी तक नहीं उठाई, तो फ़ायदा क्या होगा इससे? कुछ नहीं होगा, उसका जो रिज़ल्ट है, मूल्यांकन है, वो कम ही रह जाएगा। जो टीचर ने स्कूल में पढ़ाया, अगर घर पे रिवीजन किया जाए या फिर ट्यूशन के माध्यम से कोई टीचर किया गया उसको वो रिवीजन करवाए, तब उसके जो सुधार है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाएगा, ठीक है। अगला है कि समाज तथा अभिभावक को जवाबदेही के लिए नियमित बच्चों की उपलब्धि एवं उन्नति का पता लगाना, ठीक है, तो ये भी महत्वपूर्ण है। इसी तरह कई सारे यहाँ पर शैक्षिक मूल्यांकन के उद्देश्य है जिनको आपको तैयार कर लेना, कम से कम चार से पाँच आपको ज़रूर तैयार कर लेना, ठीक है, आठ में से। ओके, क्वेश्चन ऐसा हो सकता है कि मूल्यांकन के गुण बताइए, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने प्रीवियस ईयर के मॉडल पेपर को एनालिसिस करके प्लस इस बार आपके एग्जाम को देखते हुए उस हिसाब से तैयार किए हैं, तो आप ध्यानपूर्वक देखते रहिएगा। क्वेश्चन भी तैयार किया, उसका उत्तर भी तैयार किया, आपको पीडीएफ भी देंगे, कैसे देंगे, कहाँ पर देंगे, उसकी जानकारी भी आपको मिल जाएगी। मूल्यांकन के गुण बताइए, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तो मूल्यांकन के कुछ गुण हैं, ध्यान से सुन लीजिएगा। पहला है व्यापकता, ठीक है, और दूसरा है विभेदीकरण, तीसरा है उपयोगिता, व्यवहारिकता आदि, ठीक है। अतः स्पष्ट है कि वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता तथा विश्वसनीयता मूल्यांकन के आवश्यक गुण हैं। तो ये कुछ गुण हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। हालांकि कॉमन क्वेश्चन है, आ भी सकता नहीं भी आ सकता, तो ध्यान रखेंगे तो बेटर ही रहेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। अब क्वेश्चन है कि शिक्षा में मूल्यांकन की अवधारणा क्या है। तो एजुकेशन यानी शिक्षा में जो मूल्यांकन है, मतलब कि जब स्टूडेंट पढ़ाई करता है, पेपर होता है, तो उसका मूल्यांकन होता है, तो उसके बारे में क्वेश्चन है। तो उत्तर लिखेंगे, शैक्षिक मूल्यांकन या निर्धारित करता है या फिर ये निर्धारण करने का कार्य होता है कि डेटा प्राप्त करना, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे। शैक्षिक मूल्यांकन या निर्धारित करने के लिए डेटा प्राप्त करना और उसका विश्लेषण करना, प्रत्येक छात्र का व्यवहार उनके शैक्षणिक करियर के दौरान कैसे विकसित हो सकता है, इसके बारे में एनालिसिस किया जाता है इसमें, ठीक है। सुन लीजिए, शैक्षिक मूल्यांकन यह निर्धारित करने के लिए डाटा प्राप्त करता है, मतलब कि उसका जो एग्जाम दिया उसका डेटा लेता है और उसका विश्लेषण करता है, चेक करता है, और प्रत्येक छात्र का व्यवहार जो है उसका, यानी कि उसका जो आ, बात करने का तरीका है, कम्युनिकेशन है, ठीक है, बिहेवियर है, ठीक है, उसके शैक्षणिक करियर में उसका विकास किस प्रकार हो सकता है, यानी कि जो पढ़ाई कर रहा है तो उसमें उसका विकास कैसे किया जा सकता है, उस, उसका जो शैक्षिक शैक्षणिक करियर है उसमें और ज़्यादा विकसित या फिर उसका विकास कैसे किया जा सकता है उस स्टूडेंट का शिक्षा ग्रहण करने के दौरान, ठीक है। उसके बाद लिखेंगे मूल्यांकन एक सतत प्रक्रिया है जो किसी छात्र के औपचारिक शैक्षणिक प्रदर्शन की तुलना में उसके अनौपचारिक शैक्षणिक विकास में अधिक रुचि रखती है। तो इस प्रकार लिखेंगे शिक्षा में मूल्यांकन की अवधारणा के बारे में, ठीक है। अब क्वेश्चन ऐसा हो सकता है कि शैक्षिक मापन क्या है, ठीक है। शैक्षिक मापन के बारे में भी जान लीजिए। शैक्षिक मापन का मतलब समझ लीजिए किसी चीज़ को मापना, नापना, ठीक है। तो उत्तर लिखेंगे शिक्षा के अंतर्गत शिक्षा के अंतर्गत यदि हम किसी छात्र के ज्ञान को मापने के लिए गणितीय इकाइयों का प्रयोग करते हैं तो उसे शैक्षिक मापन कहलाता है या फिर फिर शैक्षिक मापन कहते हैं। कोई स्टूडेंट है, उसका, उसको कितना नॉलेज है किसी भी सब्जेक्ट के बारे में, ठीक है, या फिर किसी भी क्षेत्र के बारे में, तो अगर उसको नापना है, उसको मापना है, तो वो किस इकाई के माध्यम से नापा जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे वो गणितीय इकाई का प्रयोग किया जाता है। उस गणितीय इकाई का नाम है शैक्षिक मापन के ही माध्यम से किसी भी छात्र के ज्ञान को मापा जाता है या फिर उसके टैलेंट को या फिर उसके जो ज्ञान है उसको मापा जाता है, ठीक है। शिक्षा क्षेत्र में किए जाने वाले सभी प्रकार के मापन शैक्षिक मापन के अंतर्गत ही आते हैं, इस बात को भी ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। शैक्षिक मापन के अंतर्गत ही छात्रों के शैक्षिक उपलब्धि के अतिरिक्त उनकी बुद्धि, उनको याद करने की कैपेसिटी कितनी है, क्षमता कितनी है, उनका पर्सनालिटी कैसा है, व्यक्तित्व कैसा कैसा है, रुचि यानी कि इंटरेस्ट उनका किस चीज़ में, किस सब्जेक्ट में है, किस क्षेत्र में है, सीखने के तरीके आदि, इन चीज़ों को मापा जा सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे, ठीक है। एक और महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मापन और मूल्यांकन में अंतर बताइए। तो मापन ध्यान से सुनेंगे, मापन और मूल्यांकन में अंतर जो है बहुत ही आसान, बहुत ही एकदम सिंपल मेथड में मैंने आप लोगों के लिए प्रिपेयर किया है, तैयार किया है, ताकि आपको ज़रा सा भी समस्या नहीं आए। अगर ये प्रश्न आता है तो आपको इसी प्रकार आ, पहले तो आपको आ, मतलब कि टेबल बना लेना है, एक तरफ लिख लेना है मूल्य मापन और एक तरफ लिखना है मूल्यांकन, ठीक है। उसके बाद इसी तरह आप लोगों को टेबल बना लेना है, ठीक है, लाइन खींच लेना है। उसके बाद एक तरफ मापन के बारे में लिखना है, दूसरी तरफ मूल्यांकन के बारे में। तो पहले मापन के बारे में ऐसे लिखेंगे कि मापन की अपेक्षा मूल्यांकन अधिक व्यापक है, ठीक है। मापन के अंतर्गत किसी व्यक्ति अथवा वस्तु के गुणों अथवा विशेषताओं का विशेषताओं का मात्र वर्णन ही किया जाता है, ठीक है। जबकि मूल्यांकन के अंतर्गत उस व्यक्ति अथवा वस्तु के गुणों अथवा विशेषताओं के ज़रूरतों के बारे में भी बात की जाती है। तो ध्यान से सुन लीजिए, इसमें गुणों तथा विशेषताओं के बारे में और उसकी ज़रूरतों के बारे में बात की जाती है और इसमें सिर्फ और सिर्फ किस चीज़ के बारे में जानकारी ली जाती है, इसमें व्यक्ति वो व्यक्ति अथवा वस्तु के गुणों अथवा विशेषताओं का मात्र वर्णन ही किया जाता है और इसमें गुणों अथवा विशेषताओं की ज़रूरतों के बारे में बात की जाती है। इस बात को ध्यान रखेंगे, पॉइंट नोट करिए। ओके, चलिए नेक्स्ट अंतर देखते हैं। नेक्स्ट अंतर है कि किसी व्यक्ति किसी व्यक्ति अथवा वस्तु में किसी गुण या विशेषता की कितनी मात्रा उपलब्ध है, इसका निर्धारण मापन से किया जा सकता है।
और जबकि मापन के अलावा मूल्यांकन में, लेकिन उस व्यक्ति अथवा वस्तु में उपस्थित गुण या विशेषता की मात्रा किसी विशेष उद्देश्य के लिए कितनी आवश्यक या ज़रूरी है, इसका जो निर्धारण है मूल्यांकन से किया जाता है। इस बात को ध्यान रखेंगे, दो अंतर हो गए। तीसरा अंतर है कि छात्रों के शैक्षिक उपलब्धि को अंकों में व्यक्त करना मापन का उदाहरण है। छात्रों की शैक्षिक जो उपलब्धि को अंकों में व्यक्त करने का जो मापन है उसका एक उदाहरण है। और जबकि जो मूल्यांकन है, छा-, जबकि छात्रों के प्राप्तांक के आधार पर वह अगली कक्षा में जाएगा या नहीं जाएगा, इसका निर्धारण करना मूल्यांकन का उदाहरण है, ठीक है। यानी उसने कितने नंबर प्राप्त किए हैं, ठीक है, उसके आधार पर वो अगली कक्षा में भाई फेल हो गया तो नहीं जाएगा, पास हो जाएगा तो जाएगा। तो इस चीज़ का निर्धारण मूल्यांकन में किया जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। इसी तरह अगला अंतर है कि एक तरीके से मापन मूल्यांकन एक ही प्रक्रिया में सहायता करता है, लेकिन मूल्यांकन के समान नहीं है। और मूल्यांकन मापन से अधिक व्यापक है, इसमें हम मापन के साथ साथ अन्य दृष्टिकोणों की भी जांच करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आप दोनों में डिफरेंस लिखेंगे, बिल्कुल सिंपल भाषा में, कोई ऐसा आपको प्रस्तुत कर दे तो बता देना। ये सिर्फ और सिर्फ success2u के माध्यम से किया जा सकता है, success2u यूट्यूब चैनल के माध्यम से एकदम सिंपल परिभाषा प्रस्तुत की है, कोई एकदम आप लोग कहानी की तरह इसको पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गुणात्मक एवं मात्रात्मक मापन में अंतर बताइए, ठीक है। दोनों में आप लोग पढ़ सकते हैं, हालांकि हमेशा रिपीट नहीं होता क्वेश्चन, लेकिन कुछ बार आया है, तो दोनों में अंतर बिल्कुल टेबल के माध्यम से प्रस्तुत किया है ताकि आप अच्छे से तैयार कर सकें। पढ़ लीजिएगा ये पूरे के पूरे अंतर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है मापन की विशेषताएं, ये महत्वपूर्ण, इसके बारे में जान लेते हैं। मापन की विशेषता में आ सकता है, मापन में संख्यात्मक ज्ञान यानी कि जानकारी का होना आवश्यक होता है, इसकी विशेषता है मापन की। दूसरी है मापन एक आधुनिक प्रमाणीकृत विधि है। अगला कि यह मूल्यांकन का ही, यह मूल्यांकन का ही एक अंग होती है। कौन? मापन। मापन में यह बात, सॉरी, मापन में यह ज्ञात कर सकते हैं कि वस्तु की मात्रा कितनी किलोग्राम फीट इंच मीटर है, ठीक है। और अगला है विशेषता कि मापन में आंकड़ों के प्रयोग से वस्त्र, मापन में आंकड़ों के प्रयोग से वस्तु का मात्रात्मक माप शीघ्र हो जाता है कि हाँ भाई, मतलब शीघ्र, मतलब एग्जैक्ट पता चल जाता है, ठीक है, और तुरंत जानकारी मिल जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे मापन की कुछ विशेषताएं जो कि एकदम सिंपल है, दो तीन बार पढ़ेंगे उत्तर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, रट जाएगा। ये कुछ बेसिक क्वेश्चन है, मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे के सारे क्वेश्चन यही आएंगे, और भी बहुत सारे क्वेश्चन है shiksha shastra में जो कि आएंगे, और मैं आपको आने वाले दिनों में वो भी कवर कराऊंगा। धीरे धीरे थोड़े रहे सोच रहे हैं कि आपकी तैयारी होती रहे, और इस पे इस वीडियो से दो तीन क्वेश्चन तो पक्का फंसेंगे आपकी परीक्षा में, ये तो तय है। और एक दो तीन बार वीडियो देख लीजिएगा, आपको हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। और अगर आप पीडीएफ क्वेश्चन आंसर की चाहिए तो आप टेलीग्राम व्हाट्सएप से ज्वाइन हो सकते हैं, और आप हमारी वेबसाइट भी, वेबसाइट से भी ज्वाइन हो सकते हैं जिसका नाम है डियर स्टूडेंट, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर भी आपको पूरी एग्जाम की तैयारी का जो मटेरियल है वो मिल जाएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।